नमस्कार दोस्तों, चैप्टर फर्स्ट है विद्युत आवेश और विद्युत क्षेत्र, और ये क्वेश्चन है electric dipole के कारण अक्षीय स्थिति में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करो। यानी विद्युत द्विध्रुव, electric dipole मतलब विद्युत द्विध्रुव के कारण अक्षीय स्थिति में विद्युत क्षेत्र तीव्रता ज्ञात करो। मैं Golden Sir आप लोग का स्वागत करते हैं। ये जो क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यह चैप्टर फर्स्ट का लॉन्ग क्वेश्चन है और आशा करते हैं कि आप लोग को ये फायदेमंद होगा। ठीक है, ध्यान से समझिएगा, अच्छा क्वेश्चन है और बहुत सारे जगह आप पढ़े भी होंगे इस चीज़ को, लेकिन ये जो कंसेप्ट हम जो देंगे वो कंसेप्ट आपको बहुत कम जगह मिला होगा। ठीक है, तो ध्यान से शुरू से अंत तक देखें और वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें और अगर चैनल पर नए आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ठीक है, thank you. तो क्वेश्चन है electric dipole के कारण अक्षीय स्थिति में विद्युत क्षेत्र तीव्रता ज्ञात करो। यानी electric dipole मतलब विद्युत द्विध्रुव। <clears throat> तो हम एक विद्युत द्विध्रुव बनाते हैं, ये बन गया विद्युत द्विध्रुव, नाम इसका दे देते हैं ए और बी। ठीक है, यहाँ पर आवेश माइनस क्यू दे दिए और यहाँ पर आवेश प्लस क्यू दे दिए और इसके मध्य में जो है हम कोई बिंदु ले लिए, जैसे मान लीजिए हम इसके मध्य में ओ कोई बिंदु ले लिए। ठीक है, इससे आर दूरी पर अक्षीय स्थिति तब होता है जब, जब ओ बिंदु के क्षैतिज दिशा में हम बढ़ते हैं। ओ बिंदु के क्षैतिज दिशा में हम अगर बढ़ते हैं तो वो कहलाता अक्षीय स्थिति, और ओ बिंदु के वर्टिकल दिशा में अगर बढ़ते हैं तो वो होता है निरक्षीय स्थिति। तो अभी हम जो पढ़ा रहे हैं वो पढ़ा रहे हैं अक्षीय स्थिति। तो ए बी एक विद्युत द्विध्रुव है। विद्युत द्विध्रुव किसे कहते हैं? जब आवेश का परिमाण समान हो लेकिन प्रकृति विपरीत हो, यानी एक प्लस में हो और एक माइनस में हो, तो वो कहलाता है विद्युत द्विध्रुव। और इसकी लंबाई को डिनोट किया जाता है टू एल से। पहले के वीडियो हम बना चुके हैं, ध्यान से देख लीजिएगा। और इसके मध्य में वो कोई बिंदु है, यहाँ से यहाँ तक की दूरी मान लीजिए क्या है, वो है आर है। यहाँ पर पी कोई बिंदु है और आप लोग जानते हैं कि बल रेखा जो होती है धन आवेश से बाहर निकलती है और ऋण आवेश में अंदर आती है। तो इसके कारण मान लीजिए उत्पन्न तीव्रता जो है वो है ई वन बाहर की ओर, और इसके कारण जो उत्पन्न तीव्रता है ई टू वो है अंदर की ओर। क्यों? क्योंकि माइनस जो होता है वो बल रेखा को अंदर लेता है और प्लस जो है वो बल रेखा को बाहर करता है। ठीक है, ए बी एक विद्युत द्विध्रुव है जिसके मध्य में वो कोई बिंदु है, जिससे आर दूरी पर पी एक बिंदु है जिस पर हमें विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। ये डायग्राम बना लीजिए और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, ध्यान से देखिएगा और ये एग्जाम में फाइव मार्क्स में पूछता है।
लॉन्ग क्वेश्चन है, फाइव मार्क्स में पूछता है। ठीक है, तो चित्र बनाने के बाद जो है इसमें डीलिंग करना है और लिखना क्या है, माना कि ए बी एक विद्युत द्विध्रुव, जिसे हम electric dipole कहते हैं, माना कि ए बी एक विद्युत द्विध्रुव है जिसके मध्य में, जिसके मध्य में ओ कोई बिंदु है, वो कोई बिंदु है जिससे आर दूरी पर, इससे आर दूरी पर पी एक बिंदु है, पी एक बिंदु है जिस पर हमें, जिस पर हमें विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। जो निकालना है वो लिख देते हैं, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। ठीक है, इतना लिखने के बाद जो है हम लिखेंगे माइनस क्यू आवेश के कारण उत्पन्न तीव्रता इस पर निकालेंगे और प्लस क्यू आवेश का तीव्रता निकालेंगे, और तीव्रता एक सदिश राशि है तो सदिश राशि के अनुसार हम उसको जोड़ेंगे। ठीक है, तो इसको मिटा देते हैं, वीडियो पॉज करके लिख लीजिएगा। अब माइनस क्यू आवेश के कारण उत्पन्न तीव्रता, तो माइनस क्यू आवेश का जो तीव्रता उत्पन्न हो रहा है वो हो रहा है ई टू, माइनस कारण होता है अंदर, प्लस कारण होता है बाहर। तो क्या लिखेंगे, वेक्टर ई टू बराबर one by four pi epsilon naught into, बहुत बच्चा यहाँ गलती कर देता है माइनस क्यू देता है, नहीं, सदिश राशि में चिन्ह माइनस देने की कोई जरूरत नहीं है, डायरेक्शन दिया जाता है। तो क्यू बाय क्यू बाय और यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी होगी, तो ये है आपको मध्य में, तो ये दूरी कहलाया एल, और यहाँ से यहाँ तक की दूरी है आर, तो टोटल दूरी हो गया R plus L, R plus L का होल स्क्वायर। ठीक है, तीव्रता का फॉर्मूला होता है, पहले पढ़ा चुके हैं हम, one by four pi epsilon naught Q by R square. इसका वीडियो बना चुके हैं, ध्यान से देख लीजिएगा। ठीक है, तो one by four pi epsilon naught Q by R square, ये तीव्रता का फॉर्मूला है। अगर हम माइनस क्यू आवेश का उत्पन्न तीव्रता निकाल रहे हैं तो क्या होगा, one by four pi epsilon naught Q बटे यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितना, तो आ, यहाँ तक तो आर है, ये एल है, तो आर प्लस एल का होल स्क्वायर। इसका डायरेक्शन किधर होगा, तो पी से बी की ओर, पी से बी की ओर, ये लिख दीजिएगा तो इससे क्लियर हो जाता है कि ये वेक्टर राशि है, पी से बी की ओर इसका डायरेक्शन है। माइनस क्यू आवेश का उत्पन्न तीव्रता हो गया one by four pi epsilon naught. बहुत टीचर यहाँ माइनस देकर दे देता है, वो गलती, गलती है, वैसा आपको बुक में भी नहीं मिलेगा यहाँ माइनस क्यू, आप बुक में भी देखिएगा यहाँ minus Q by R plus L का होल स्क्वायर नहीं होता है। ठीक है, वो डायरेक्शन दिया रहता है। ठीक है, आप किताब में भी देख सकते हैं। मिटाते हैं। उसके बाद हमको देखना है माइनस क्यू कारण तो निकल गया, अब प्लस क्यू आवेश कारण देखना है। प्लस क्यू आवेश के कारण उत्पन्न तीव्रता, तो प्लस क्यू आवेश का अगर तीव्रता निकालेंगे तो फॉर्मूला हो जाएगा, इसके कारण तीव्रता बाहर की ओर निकलेगा क्योंकि प्लस है तो बाहर की ओर, माइनस रहता तो अंदर की ओर। तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी क्या होगा, एल होगा, क्योंकि टोटल दूरी है टू एल, ये दूरी एल हुआ तो ये दूरी भी एल होगा। अब यहाँ से यहाँ तक की दूरी क्या होगी, तो आर है यहाँ तक, आर में ये दूरी घटा देंगे तो यहाँ से यहाँ तक दूरी हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, ई वन बराबर vector E one, one by four pi epsilon naught Q बटा, और यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितना आता, आर घटा एल का होल स्क्वायर। और डायरेक्शन जो इसका होगा वो क्या होगा, तो बी से पी की ओर, बी से, उसका तो डायरेक्शन पी से बी की ओर, इसका डायरेक्शन है बी से पी की ओर। ठीक है, लिख लीजिए। अब जो है तीव्रता एक सदिश राशि है और इसके बीच का कोण देखिए वो बनता कितना है, 180 डिग्री। ये दोनों के बीच का E1 और E2 के बीच का कोण जो है वो बनता है 180 डिग्री, और 180 डिग्री कोण बनता है तो यहाँ पर थीटा हो गया आपको 180 डिग्री, ठीक है। E1 E2 थीटा है 180 डिग्री। इसका परिणामी तीव्रता निकालने का सूत्र होगा, मिटाते हैं इसको, ध्यान से समझिएगा, शुरू से अंत तक देखिएगा तो आपको जो है पूरा कंठाग्र हो जाएगा, कभी नहीं भूलिएगा। तो अब वेक्टर E1 और वेक्टर E2 का परिणामी तीव्रता, परिणामी तीव्रता तो क्या होगा बच्चों, E बराबर root under vector E1 का square plus vector E2 का square plus two vector E1 vector E2 cos theta होता है, तो कॉस थीटा जो क्या देंगे 180 डिग्री, ठीक है। वेक्टर E1 का square plus vector E2 का square plus two E one E two cos theta होता है, और थीटा कितना है तो 180 डिग्री। तो परिणामी तीव्रता E बराबर क्या हो जाएगा, रूट अंडर E one का स्क्वायर प्लस E टू का स्क्वायर। जब ये वेक्टर पर स्क्वायर दिया जाता है तो वेक्टर का चिन्ह जो है हट जाता है। ई वन के स्क्वायर प्लस ई टू के square plus two E one E two, आ कॉस एक सौ अस्सी का मान होता है माइनस वन, कॉस एक सौ अस्सी का मान क्या होता है माइनस वन। तो अब देखिए प्लस गुना माइनस यहाँ क्या हो गया माइनस, तो रूट अंडर ई वन के स्क्वायर प्लस ई टू का स्क्वायर माइनस में टू ई वन और ई टू। इसको अगर हम सॉल्व करेंगे, फॉर्मूला इसका क्या होता है, A square minus two A B plus B square formula क्या होता है, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर, यानी E one minus E two का होल स्क्वायर और उसका रूट। अब स्क्वायर है और उसका वर्गमूल क्या हो जाएगा, उसका वर्गमूल हो जाएगा, मोड में दे दीजिए वेक्टर ई वन और घटा में वेक्टर ई टू का मोड। मोड में इसलिए दिया जाता है कि तीव्रता सदैव धनात्मक होता है, तीव्रता सदैव धनात्मक होता है, इसलिए इसको मोड में दिया जाता है, ठीक है। तो ये लिख लीजिए। अब जो है इसको आगे सॉल्व करना है, ई वन और ई टू का मान बैठाना है, घटा देना है और तोड़ देना है, ठीक है। इस वीडियो को आप लोग ध्यान से देखिएगा और ये क्वेश्चन एग्जाम में आता भी है और ये लॉन्ग क्वेश्चन है, तो इसलिए लॉन्ग क्वेश्चन आदमी को दिमाग में जल्दी नहीं आता है, तो इसको आप ध्यान से देखिएगा तो आ जाएगा। तो अब वेक्टर ई वन का जो मान है वो है आपको one by four pi epsilon naught Q बटा आर माइनस एल का होल स्क्वायर, देख लीजिए। और ई टू का मान है one by four pi epsilon naught Q बटा आर प्लस एल का होल स्क्वायर, है ना। ये दोनों में कॉमन कितना है उसको हम बाहर कर लेते हैं, ठीक है। कॉमन जो है उसको बाहर करेंगे तो Q by four pi epsilon naught common आ गया, अंदर में बचा one by R minus L का होल स्क्वायर, नहीं बचा, आ घटा में one by R plus L का होल स्क्वायर। अब इसका हम लोग लघुत्तम लेंगे तो वेक्टर ई बराबर क्यू बटे फोर पाई एप्सिलॉन नोट, और इसका जो हम लघुत्तम लेंगे तो क्या बचेगा, आर माइनस एल का होल स्क्वायर इंटू में आर प्लस एल का होल स्क्वायर। इसको इससे गुना कर दीजिए, आर प्लस एल का होल स्क्वायर, इसको इससे गुना कीजिए, आर माइनस एल का होल स्क्वायर। कैलकुलेशन है, गणित यहाँ शुरू हो गया, फिजिक्स खत्म हो गया, गणित शुरू हो गया यहाँ से। कैलकुलेशन मतलब गणित, फिजिक्स का भाषा वहीं तक था। अब देखिए इसको आगे बढ़ाते हैं तो वेक्टर ई बराबर Q by four pi epsilon naught, आ ये देखिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या हो गया, A square plus two A B आ प्लस में बी स्क्वायर, आ घटा दे करके A square minus two A B आ प्लस में बी स्क्वायर, अब बटे ये देखिए ये हुआ ए प्लस बी या इंटू ए माइनस बी, और इसको हम लिख सकते हैं R square minus L square, दोनों में स्क्वायर था तो स्क्वायर लगा देते हैं, ठीक है।
दोनों में स्क्वायर था तो स्क्वायर कॉमन हो गया, R square minus L square whole square. Vector E बराबर Q by four pi epsilon naught, ये माइनस जब अंदर जाएगा तो आर स्क्वायर आर स्क्वायर कटेगा, एल स्क्वायर एल स्क्वायर कटेगा, माइनस माइनस प्लस, तो two R L two R L हो जाएगा फोर आर एल, सब कट जाएगा और नीचे में बचेगा R square minus L square का होल स्क्वायर। ठीक है, इस चीज को अगर हम ऐसे लिखें one by four pi epsilon naught आ क्यू गुना टू एल आ गुना में two R, four R L को हम ऐसे लिख सकते हैं टू एल गुना टू आर, अब बटे में R square minus L square का होल स्क्वायर। एक चीज आप लोग को याद होगा, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, उस पर भी वीडियो बनाए हैं, देख लीजिए जाकर के। विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का फॉर्मूला था पी बराबर क्यू गुना टू एल। विद्युत द्विध्रुव के किसी एक आवेश और द्विध्रुव के लंबाई के गुणनफल को विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण कहते हैं और उसे पी से सूचित करते हैं, अर्थात पी बराबर क्यू गुना टू एल। और ये सदिश राशि है तो इसलिए वेक्टर लगा दीजिए, वेक्टर पी बराबर क्यू गुना वेक्टर टू एल। समझ में आया बात? अगर वेक्टर में लिखना है तो वेक्टर लगा देंगे, स्केलर में लिखना है तो पी लिख देंगे। ठीक है, तो या वेक्टर ई बराबर क्या हो जाएगा, one by four pi epsilon naught, और क्यू गुना टू एल को हटा क्या लिखेंगे तो पी, ठीक है, आ, आ गुना में टू आर, अब बटे में R square minus L square, तो R square minus L square का होल स्क्वायर। चित्र को ध्यान से देखिए, विद्युत द्विध्रुव जो है वो बहुत ही छोटा सा डायपोल होता है, ये बहुत छोटा होता है। ये माइनस क्यू था, प्लस क्यू था, बीच की दूरी टू एल था। ये खुद छोटा होता है और इसको आधा कर देंगे तो और काफी छोटा हो जाएगा। लेकिन आर तो हम दूरी में लिए थे, तो आर के तुलना में एल जो है वो काफी छोटा हो जाता है। आर के तुल-, तुलना में एल जो है वो क्या होता है, काफी छोटा होता है। चूंकि आर सॉरी चूंकि एल वेरी वेरी लेस किससे, तो आर से। एल जो है आर के तुलना में काफी छोटा है, और जो काफी छोटा होता है वो नगण्य हो जाता है, उसकी गणना नहीं होती है, इसलिए एल नगण्य राशि है, नगण्य है मतलब जिसकी गणना नहीं होगी। तब अदिश राशि में ही लिख देते हैं, तब ई बराबर one by four pi epsilon naught into P Guna to are बटे आर स्क्वायर, ये तो नगण्य राशि यदि जीरो हो जाएगा तो आर स्क्वायर का होल स्क्वायर, नगण्य मतलब उसकी गणना नहीं हुई, ठीक है। अब इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो ई बराबर one by four pi epsilon naught P Guna to are बटे आर के पावर चार, एक आर कट जाएगा तो क्या बचेगा one by four pi epsilon naught और टू पी बटे आर क्यूब, ठीक है। यानी ई बराबर जो है आपको रिजल्ट जो आया, ई बराबर one by four pi epsilon naught two P बटे आर क्यूब। समझ में आया बात? यह मान जो है अक्षीय स्थिति में विद्युत द्विध्रुव, विद्युत द्विध्रुव के अक्षीय स्थिति में उत्पन्न तीव्रता के लिए आवश्यक। विद्युत द्विध्रुव के अक्षीय स्थिति क्या होता है कि विद्युत द्विध्रुव जब हम बनाते हैं उसके सीधे डायरेक्शन, उसी के अलोंग अगर हम चलते हैं तो वो कहलाता है अक्षीय स्थिति, उसके वर्टिकल चलेंगे तो होता है निरक्षीय स्थिति। समझ में आया बात? कहीं परेशानी? तो अक्षीय स्थिति में क्या होता है कि हम जीरो डिग्री कोण बना करके विद्युत ध्रुव से जीरो डिग्री कोण बनाकर आगे बढ़ते हैं और निरक्षीय स्थिति में नब्बे डिग्री कोण बनाकर आगे बढ़ते हैं। तो यह मान जो है अक्षीय स्थिति में उत्पन्न तीव्रता के लिए आवश्यक है। सदिश रूप में अगर लिखेंगे इसको, सदिश रूप में क्या हो जाएगा, वेक्टर ई बराबर one by four pi epsilon naught two vector P बटे आर क्यूब, ठीक है। कोई परेशानी? तो ये आप लिख सकते हैं और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा, ठीक है। ओके, बेस्ट ऑफ लक। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपको दिया जाएगा। धन्यवाद। निरक्षीय विद्युत द्विध्रुव के कारण निरक्षीय स्थिति में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करो। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, Long type question है, फाइव मार्क्स में आता है, तो इसे ध्यान से देखिएगा। पहले तो इस चीज़ को चित्र बनाने सीख जाइए। चित्र अगर बनाने आप सीख जाते हैं तो आपसे सॉल्यूशन हो जाएगा। फिजिक्स का मेन है कि आप चित्र को कंसेप्ट में लाइए, चित्र को समझिए, और चित्र अगर आपके दिमाग में आ गया तो आपको जो है कोई भी कठिन सवाल है वो आसानी से बन जाएगा। तो विद्युत द्विध्रुव के कारण, तो पहले हम लोग विद्युत द्विध्रुव का निर्माण करते हैं।
विद्युत द्विध्रुव का निर्माण करते हैं। यहाँ प्लस क्यू चार्ज दे दिए और यहाँ पर माइनस क्यू। द्विध्रुव तब होता है जब समान चार्ज रहे लेकिन प्रकृति क्या हो, विपरीत हो। तो एक प्लस चार्ज है, दूसरा माइनस चार्ज है। इस विद्युत द्विध्रुव का नाम भी हम दे देते हैं, ए बी दे देते हैं। इस विद्युत द्विध्रुव के मध्य में हम ओ कोई बिंदु लेते हैं और आप लोग को बता चुके हैं कि द्विध्रुव के लंबाई को हम लोग क्या कहते हैं, तो टू एल कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि आधा करने में आसानी होता है। तो यहाँ से यहाँ तक की लंबाई हो जाएगा एल और ये लंबाई हो जाएगा एल। टू एल है तो ये आधा लंबाई एल हो गया और आधा लंबाई एल हो गया। अब अक्षीय स्थिति में हम इस डायरेक्शन में आगे बढ़ते हैं और निरक्षीय स्थिति में ओ के लंबवत डायरेक्शन में आगे बढ़ेंगे। ठीक है, अक्षीय में क्या होता है, क्षैतिज में आगे बढ़ते हैं और निरक्षीय में उदग्र में आगे बढ़ते हैं। इसके लंबवत डायरेक्शन में मान लीजिए यहां पर हम P कोई बिंदु ले लिए, समझ में आया बात? यहां पर हम P कोई बिंदु ले लिए जो कि आपको O से कितना दूरी पर है, यह R दूरी पर है। कितना दूरी पर है? R दूरी पर। O से कितना दूरी P है? तो R दूरी पर है। यहां से इसको मिला दीजिए। अब इससे जो बल रेखा निकलेगा, प्लस है तो बल रेखा बाहर निकलेगा। बल रेखा का डायरेक्शन जिधर होगा विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा भी उसी ओर होता है। तो बल रेखा प्लस से शुरू होता है, प्लस से बाहर जाता है, तो ऐसे जाएगा बाहर इस डायरेक्शन में। तो इसका जो तीव्रता होगा इस डायरेक्शन में होगा। मान लीजिए इसका तीव्रता आपको क्या हो गया, ई वन हो गया। समझ में आया? और इसका जो है बल रेखा माइनस है ना, तो इसका जो बल रेखा होगा इसको इससे मिला दीजिए, पहले इसको इससे मिलाइए, मिला दिए। और इसका जो तीव्रता होगा, इसका, इसका तीव्रता अंदर की ओर होगा, यानी ई टू। ये समझ में आया? ये प्लस है तो बल रेखा बाहर निकला, बाहर निकला तो तीव्रता भी बाहर हुआ। माइनस है बल रेखा अंदर आता है, माइनस में बल रेखा अंदर आता है और प्लस में बल रेखा बाहर जाता है। ठीक है, इस पर हम वीडियो बनाए हैं, देख लीजिएगा। ठीक है, तो प्लस से बल रेखा बाहर निकलता है इसलिए तीव्रता भी बाहर गया, माइनस में बल रेखा अंदर आता है इसलिए तीव्रता माइनस अंदर में आया। ठीक है, ये कोण अगर थीटा है, ध्यान समझिएगा, चित्र को समझ गए तो गर्दा झाड़ दीजिएगा। ये कोण थीटा है और ये कोण भी थीटा है। समझ में आया बात? अब देखिए इसी डायरेक्शन में आगे अगर हम इसको बढ़ा देते हैं ठीक है। और इसका, इसका देखिए इस पॉइंट से इसको भी आगे बढ़ा देते हैं तो अब देखिए कितना सुंदर चित्र बन गया। ये कोण अगर थीटा है तो एकांतर के नियम से ये भी कोण थीटा होगा, ये कोण थीटा है तो एकांतर से ये भी थीटा होगा, ये कोण थीटा है तो संगत कोण से ये भी कोण थीटा होगा। संगत से ऐसे अगर है तो अगर ये कोण थीटा है तो यहाँ भी थीटा होगा, यहाँ भी थीटा होगा, ठीक है। और एकांतर का क्या रूल है कि अगर मान लीजिए ये कोण थीटा है तो ये भी कोण थीटा होगा, यही ना एकांतर का नियम है। तो ये कोण थीटा है तो ये भी कोण थीटा होगा, और संगत से ये थीटा है तो इसी लाइन में आगे बढ़िए ये भी थीटा होगा। क्लियर हो गया। तो संगत कोण एकांतर कोण तो आप लोग टेंथ क्लास में पढ़े होंगे, ये ट्वेल्थ क्लास का है तो ध्यान से देखिए। अब जो है इस तीव्रता का वियोजन होगा, बंटवारा होगा, ये कहलाएगा क्षैतिज दिशा और ये कहलाएगा उदग्र दिशा। ये कहलाएगा क्षैतिज दिशा और ये कहलाएगा उदग्र दिशा। फिर इसका भी वियोजन होगा, ये कहलाएगा क्षैतिज दिशा और ये कहलाएगा उदग्र दिशा। तो क्षैतिज दिशा में जब भी वियोजन होता है तो कॉस लगता है। क्या लगता है? कॉस लगता है। और उदग्र दिशा में जब भी वियोजन होता है उसमें साइन लगता है। तो ई वन का वियोजन अगर क्षैतिज में होगा तो क्या लिखेंगे? ई वन कॉस थीटा। क्या लिखेंगे? ई वन कॉस थीटा। समझ में आई बात? वेक्टर में लिख दीजिए, वेक्टर चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। Vector E one cos theta. और ई टू का वियोजन करेंगे क्षैतिज में तो क्या होगा? ई टू कॉस थीटा या vector E two cos theta. समझ में आया बात नहीं? फिर उसी प्रकार से इसका उदग्र में वियोजन करेंगे तो क्या लिखेंगे? ई वन साइन थीटा। आ ई टू का वियोजन करेंगे उदग्र में क्या होगा? ई टू साइन थीटा। समझ में आया चित्र की नहीं आया? इसका जो तीव्रता था बाहर की ओर क्यों निकला? क्योंकि प्लस था। इसका तीव्रता अंदर की ओर क्यों आया? क्योंकि ये माइनस था। दोनों के बीच की दूरी कितनी? टू एल, मध्य में एल और एल हो गया। इससे आर दूरी पर पी एक बिंदु ले लिए जिस पर हमें विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। इसका ई वन का क्षैतिज दिशा में वियोजन जब भी होगा तो कॉस लगता है, उदग्र दिशा में जब भी वियोजन होता है साइन लगता है। क्यों? क्योंकि आधार होता है, तो आधार और कर्ण का बात है, इसीलिए इसमें कॉस लग गया। आधार निकालेंगे तो क्या होता है? कर्ण गुना कॉस थीटा। कर्ण गुना कॉस थीटा क्या होता है? आधार नहीं होता है। क्यों होता है? देखिए कॉस थीटा होता है आधार बटे कर्ण, तो आधार बराबर क्या होगा? कर्ण गुना कॉस थीटा। तो कर्ण क्या है? ई वन। कर्ण क्या है? ई वन। ई वन को कॉस थीटा से गुना कीजिए आधार। आधार का सूत्र क्या है? कर्ण गुना कॉस थीटा। तो कर्ण में कौन है? ई वन। समझे कि नहीं? आ, अगर हम लंब निकालेंगे तो कर्ण गुना साइन थीटा। देखिए साइन थीटा बराबर क्या होता है? लंब बटे कर्ण, यानी पी बटे कर्ण। तो कर्ण को अगर गुना कर दें साइन से तो क्या होगा? पी नहीं निकल जाएगा। इसीलिए लंब डायरेक्शन में जब भी बात करेंगे कर्ण गुना साइन, तो कर्ण क्या है? ये गुना साइन, समझे? आधार दिशा में जब भी बात करेंगे तो कर्ण गुना कॉस। समझ में आया बात? तो क्षैतिज में सीधा दिमाग में रखिएगा, क्षैतिज में कॉस लगाते हैं, उदग्र में साइन लगाते हैं, ठीक है। तो सूत्र पर भी बैठा सकते हैं आप, सूत्र पर भी देखिए कि आधार बराबर कर्ण गुना कॉस, लंब बराबर कर्ण गुना साइन, तो ये कंसेप्ट है, ठीक है, दिमाग में रखना है। तो अब चित्र जो है करीब करीब कंप्लीट हो चुका है। अगर आप लोग बनाना चाहते हैं तो बना लीजिए, नहीं बनाना चाहते हैं तो कोई बात नहीं। ये एल है, ये क्या है? एल है, ये आर है। तो यहां से ए से पी की दूरी जो होगी पाइथागोरस थ्योरम से, ये आपको लंब हो गया, ये आपको आधार हो गया। तो कर्ण निकालेंगे तो क्या होगा? रूट अंडर आर स्क्वायर और प्लस में एल स्क्वायर। इसका भी वही होगा, रूट अंडर आर स्क्वायर और प्लस में एल स्क्वायर। समझ में आया बात? अब जो है आगे प्रक्रिया शुरू करते हैं। लिखिएगा तो लिख लीजिए। चलिए लिखिए, माना कि ये भी एक विद्युत द्विध्रुव है, माना कि ए बी एक विद्युत द्विध्रुव, electric dipole, विद्युत द्विध्रुव है, जिसके मध्य में वो कोई बिंदु है, जिसके मध्य में वो कोई बिंदु है, जिसके मध्य में वो कोई बिंदु है, जिससे आर दूरी पर, जिससे आर दूरी पर पी कोई, देखिए पी कोई बिंदु है, पी कोई बिंदु है, और जिस पर हमें क्या करना है, तो विद्युत क्षेत्र तीव्रता ज्ञात करना है। जिस पर हमें विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। जो करना है वो लिख दीजिएगा तो फुल मार्क्स मिलता है। ठीक है, ये सब एग्जाम में लिखना चाहिए। इस पर हमें विद्युत क्षेत्र तीव्रता ज्ञात करनी है। हो गया, मिटा देते हैं। वीडियो को रोक कर आराम से लिख लीजिए। अब जो है कहानी, इसके कारण तीव्रता निकालेंगे। तीव्रता सदिश राशि होता है, इसलिए चिन्ह नहीं दिया जाता है, डायरेक्शन दिया जाता है। सदैव दिमाग रखिएगा। बच्चा सब करता है प्लस क्यू आवेश का अंदर क्यू दिया, माइनस क्यू आवेश का माइनस क्यू देना, माइनस क्यू नहीं देना है, माइनस क्यू का डायरेक्शन देना है। ठीक है, तो क्या लिखेंगे, प्लस क्यू आवेश के कारण, प्लस क्यू आवेश के कारण पी बिंदु पर उत्पन्न तीव्रता, पी बिंदु पर उत्पन्न तीव्रता ई वन बराबर क्या लिए, ई वन बराबर <coughs> one by four pi epsilon naught और क्यू बटे वेक्टर में दे दीजिए, क्यू बटे इसका दूरी का स्क्वायर होता है, आर स्क्वायर होता है ना, तो यहां से यहां तक दूरी कितना है, ये है, इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, R square plus L square, root उड़ जाएगा ना। और डायरेक्शन इसका किधर से होगा, तो ए से पी की ओर, यहां लिख देंगे ए से पी की ओर, ये लिखना जरूरी है। प्लस क्यू आवेश कारण पी बिंदु पर उत्पन्न तीव्रता हो गया वेक्टर ई वन बराबर one by four pi epsilon naught Q बटे R square plus L square A से पी की ओर। ठीक है, अब जो है माइनस क्यू कारण निकालेंगे, मिटाते हैं, क्या यहां यही लिख देते हैं, माइनस क्यू आवेश के कारण पी बिंदु पर, पी बिंदु पर उत्पन्न तीव्रता, पी बिंदु पर उत्पन्न तीव्रता, बोलिए क्या होगा, वेक्टर ई टू बराबर one by four pi epsilon, यहां माइनस क्यू लेंगे कि नहीं लेंगे, नहीं लेंगे, यही वो गल, गलती कर रहा बच्चा, माइनस क्यू नहीं लेना है, क्यू बटे यहां से यहां तक दूरी कितना है, R square plus L square over root, और उसका हम लोग करते हैं स्क्वायर, तो क्या होगा, रूट उड़ जाएगा, R square plus L square. और डायरेक्शन किधर होगा इसका, तो पी से बी की ओर, इसका डायरेक्शन किधर होगा, पी से बी की ओर।
लिख दिए। अब आप लोग से एक क्वेश्चन हम पूछते हैं और वो क्वेश्चन जवाब दे दिए, क्वेश्चन इसका सॉल्यूशन हो गया। बोलिए ई वन का मान और ई टू का मान बराबर है कि नहीं है? ई वन का मान और ई टू का मान बराबर है, है कि नहीं? देख लीजिए मान बराबर है कि नहीं। अगर ई वन ई टू का मान बराबर है तो इसके कारण यानी ई जो ऊपर हो रहा है ई वन साइन थीटा हो रहा है, और इस डायरेक्शन में क्या हो रहा है ई टू साइन थीटा, तो ये एक दूसरे को तो खत्म कर देगा ना। क्यों? साइन साइन तो बराबर है और ई वन ई टू भी बराबर है और दोनों की दिशा क्या है? विपरीत है। तो अगर मान लीजिए हमको कोई 10 न्यूटन से पूरब खींचेगा और कोई 10 न्यूटन से पश्चिम खींचेगा तो हम किधर जाएंगे? नहीं जाएंगे, स्थिर रहेंगे। तो वही बात है कि ई वन साइन थीटा ऊपर की ओर, और आप जानते हो ई वन का मान जितना है उतने ही ई टू का मान है, तो इसका मतलब यह हुआ कि ई वन साइन थीटा और ई टू साइन थीटा आपस में बराबर है, लेकिन दिशा में क्या है? विपरीत है। आपस में बराबर है लेकिन दिशा में क्या है? विपरीत है, इसलिए यह एक दूसरे को क्या कर देगा? निरस्त कर देगा, खत्म कर देगा, समाप्त कर देगा, संतुलित कर देगा, जो कहो। तो ये एक दूसरे को निरस्त कर दिया, ठीक है। तब जो है कुल तीव्रता इसी डायरेक्शन में होगा, वर्टिकल तो खत्म हो गया, वर्टिकल ऊपर की ओर ये था ई वन साइन थीटा, नीचे में था ई टू साइन थीटा, और दोनों देखो ई वन ई टू आपस में बराबर है, तो आपस में जब बराबर है, तीव्रता बराबर है, डायरेक्शन क्या अपोजिट है, तो क्या होगा? एक दूसरे को वो खत्म कर देगा। तब पी बिंदु पर कुल तीव्रता क्या होगा? बोलो जल्दी से बोलो। पी बिंदु पर कुल तीव्रता, पी बिंदु पर कुल तीव्रता बोलो, उसका डायरेक्शन सेम है कि नहीं है? ई वन कॉस का जो डायरेक्शन है वही ना ई टू कॉस का है, तो दोनों का डायरेक्शन एक ही ओर है, तो एक ही ओर है तो क्या होगा? डायरेक्ट जोड़ सकते हैं। क्या करेंगे? ई वेक्टर ई बराबर E one cos theta plus E two cos theta ना, या वेक्टर ई बराबर, अच्छा ई वन ई टू बराबर है, हम जो मान निकाले हैं ई वन ई टू बराबर है, देख लीजिए आप देखिएगा तो ई वन का मान भी आपको था कितना, one by four pi epsilon naught आ क्यू बटे R square plus L square, आ ई टू का भी मान वही था one by four pi epsilon naught आ क्यू बटे R square plus L square था ना। तो ई वन और ई टू दोनों तो मान बराबर है, तो मान बराबर है तो ई वन और ई टू को अगर हम जोड़ेंगे तो चाहे तो हम टू ई वन या तो टू ई टू लिख सकते हैं। तो two E one कॉस थीटा हो गया है। क्यों? अरे ई वन और ई टू आपस में बराबर है तो दोनों को जोड़ेंगे, चाहे तो टू ई वन लिखो या टू ई टू लिखो। मान देख लो, अभी थोड़ा देर पहले बताए कि ई वन ई टू का मान बराबर है, तब न बराबर हुआ, तब न विपरीत होने का निरस्त हो गया। तो जोड़ोगे तो ई बराबर क्या होगा, two E one cos theta हो गया, या ई बराबर टू आ ई वन का मान जो हम लिखे हैं वो लिख दीजिए। क्या है ई वन का मान? तो one by four pi epsilon naught आ क्यू बटे R square plus L square. आ कॉस थीटा का मान है यहां से निकालिए। कॉस थीटा क्या होता है? आधार बटे कर्ण, बी बटे एच। आधार कितना? एल है, आ कर्ण कितना? तो रूट में R square plus L square है। लिख लीजिए फटाफट। इस चित्र का अब काम नहीं है, इस चित्र को अब हम कल्याण कर देते हैं, ठीक है। अब जो है वेक्टर ई बराबर one by four pi epsilon naught, और यहां हो गया क्यू और गुना में टू एल, दो गुना है ना, तो क्यू गुना टू एल, अब बटे में कौन? अब देखो रूट मतलब क्या होता है बच्चों? पावर हाफ। रूट मतलब, और यहां पावर है वन, तो वन और हाफ जोड़ के क्या बन गया जानते हो? वन और हाफ बन जोड़ के बन गया थ्री बाय टू। रूट का मतलब था पावर हाफ, हाफ मतलब one by two, one by two आ ये हुआ वन, तो वन बाय टू वन को जोड़ थ्री बाय टू, ठीक है। अब आप लोग जानते हैं पी बराबर क्या होता है? क्यू गुना टू एल। पी क्या चीज है? विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण है, याद रखिएगा सूत्र है पी बराबर क्यू गुना टू एल। तो इसलिए वेक्टर ई या ई बराबर क्या हो जाएगा बोलो? One by four pi epsilon naught आ क्यू गुना टू एल मतलब पी, अब बटे में, बटे में R square plus L square whole के पावर थ्री बाय टू। अब जो है हम क्या करेंगे जल्दी बोलिए, एल को छोटा करेंगे। एल छोटा है भी, क्योंकि एल चित्र में देख लीजिए एल काफी छोटा है, किससे? आर से। आर तो लंबा था ना, एल क्या था? काफी छोटा, टू एल का भी आधा है, तो एल काफी छोटा है किससे? तो आर से। और जो काफी छोटा है तो वो क्या था? नगण्य हो जाता है, इसलिए एल नगण्य है, यानी इसकी गणना नहीं होगी। तब ई बराबर क्या होगा बोलो? ई बराबर one by four pi epsilon naught अब पी बट, ये तो गणना नहीं हुआ, खत्म कर दीजिए, आर स्क्वायर होल के पावर थ्री बाय टू, ये टू ये टू कटा, बोलो अब ई का रिजल्ट जो फाइनल हो गया वो क्या बन गया जल्दी बोलिए। ई का फाइनल रिजल्ट हो गया One by four pi epsilon naught और पी बाय आर क्यूब. यह मान जो है विद्युत द्विध्रुव के कारण, विद्युत द्विध्रुव के कारण निरक्षीय स्थिति में उत्पन्न तीव्रता के लिए आवश्यक है। धन्यवाद। कल हम लोग पढ़ेंगे किसी भी स्थिति में विद्युत द्विध्रुव के कारण उत्पन्न तीव्रता, वो और इंटरेस्टिंग है, पूरा आनंद के साथ हम लोग एंजॉय करेंगे।